नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष और आप सभी का हमारे इस न्यू वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों के मेरे पास कमेंट आते हैं कि भाई मुझे ये बता दो कि आप Gmail Ke contacts को मोबाइल में कैसे वापस ला सकते हैं, क्योंकि मैंने एक वीडियो आप सभी को बता बनाया था, उसमें बहुत सारा आप सभी का प्यार मिला। आपको मैं वीडियो भी दिखा देता हूं, आप सभी देख सकते हैं। ये वाला वीडियो है दोस्तों, इसमें मैंने बताया था गूगल में कॉन्टैक्ट्स कैसे सेव करें, इसमें आप सभी का बहुत प्यार मिला, तो इसीलिए आज इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों सबसे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, चल रहे वीडियो को लाइक कर देना है। लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और घंटी का आइकन आता है इसको ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन कर दीजिए। इतना करने के बाद दोस्तों एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए, या फिर जो कुछ आप मुझसे पूछना चाहते हैं वो कमेंट कर दीजिए। आप कमेंट कर दीजिए, तो कमेंट यहाँ पर मैंने कर दिया नाइस वीडियो, यहाँ पे कमेंट कर दीजिए। फिर उसके बाद आपको ये जो वीडियो है अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना है। WhatsApp, Facebook, Instagram, ShareChat, Snapchat सभी जगह शेयर कर दीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों आप कमेंट्स बॉक्स में जाएंगे तो एक दो लोगों ने मेरे पास ये कमेंट किया था और मुझसे पूछा है कि आप ये बता दीजिए मुझे कि आप Gmail Ke contacts को मोबाइल में कैसे सेव कर सकते हैं। देखिए मेरे मोबाइल में कॉन्टैक्ट इस तरीके से बहुत सारे लोगों के ऑप्शन मेरे पास आते हैं, तो मैंने सोचा इस पर भी एक प्रॉपरली वीडियो बनाया जाए। तो आज मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप अपने Gmail Ke contacts को मोबाइल में वापस कैसे सेव कर सकते हैं। मान लीजिए आपका फ़ोन ख़राब हो गया था तो जीमेल में सारे नंबर से सेव हैं, तो आपको करना क्या है वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले कॉन्टैक्ट्स में जाना है। कॉन्टैक्ट्स में जाएंगे, जैसे जाएंगे यहाँ पर दोस्तों देखेंगे सारे कॉन्टैक्ट्स आपको दिखाई दे रहे हैं। और अगर आपके में ये थ्री डॉट का ऑप्शन आ रहा है तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कीजिए। फिर उसके बाद कॉन्टैक्ट सेटिंग में जाइए। कॉन्टैक्ट सेटिंग में जैसे जाएंगे तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट टू डिस्प्ले पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर दोस्तों जिस भी नंबर पे हों आपके कॉन्टैक्ट्स उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मान लीजिए आपके कॉन्टैक्ट इसमें है तो इस पर सेलेक्ट करेंगे, ओके पर क्लिक कीजिए। ओके पर क्लिक करेंगे तो ये सारे कॉन्टैक्ट्स आपके मेल आईडी में सेव हैं। अब ये सारे कॉन्टैक्ट्स को आपको अपने मोबाइल पर सेव करने हैं, तो आपको करना क्या है दोस्तों, थ्री डॉट पर क्लिक करना है और कॉन्टैक्ट सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर दोस्तों कॉपी कॉन्टैक्ट्स का एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कॉपी फ़ोन टू आपके जीमेल आईडी या फिर copy Gmail ID to phone. ये देखिए ये वाला ऑप्शन मिल जाएगा आपको, कॉपी फ्रॉम ये mail ID to phone option मिल जाएगा। इस पर जैसे आप क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद ये यहाँ पे सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन पूछेगा और ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिए। सेलेक्ट कर दिया, ओके पर क्लिक कर दीजिए। ओके पर क्लिक करने के बाद कॉपी कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन आ जाएगा, ओके पर क्लिक कर दीजिए। और जैसे आपके ओके पर क्लिक किया, कॉपी कॉन्टैक्ट्स इन्फॉर्मेशन लिख के आ गई। अब यहाँ पर ये कॉपीड हो गए दोस्तों, देख सकते हैं कॉपीड हो गए। आप दोस्तों देखेंगे तो यहाँ पर आपके नंबर जो है वो डबल डबल आपको शो होने लगेंगे, दिखाई दे रहे होंगे। ये दो दो बार शो होने का मतलब यही है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर कॉन्टैक्ट सेटिंग में जाएंगे और कॉन्टैक्ट टू डिस्प्ले पे जाएंगे और यहाँ पर क्लिक कर दीजिए ये, और केवल फ़ोन कॉन्टैक्ट्स को देख लेते हैं, ओके पर क्लिक कर देंगे और बैक हो जाएंगे। बैक होने के बाद दोस्तों देखेंगे तो ये देखिए सारे कॉन्टैक्ट्स आपके मोबाइल पर आ चुके हैं। तो है ना दोस्तों ये कमाल की ट्रिक, आप इसी तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपके मोबाइल का मॉडल दूसरा है या मोबाइल किसी अन्य कंपनी का है तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा। अगर किसी के पास एमआई का फ़ोन है तो आप मुझे बताइएगा, मैं एमआई के फ़ोन के भी बारे में अलग से एक वीडियो प्रॉपरली बता दूंगा, लेकिन आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। Thanks for watching my video. जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय दोस्तों।